इस वक्त की बड़ी खबर राजनीती के अपराधी करन पर सुप्रिम कोर्ट का बड़ा आदेश सभी राजनीतिक दलों को ये कहा कि जो राजनेता जिनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड सोशल मीडिया पर डाला जाए पब्लिक प्लेटफॉर्म पर डाल अखबार में चपे और साथी ये भी राजनितिक दल बज़े बताएं कि आखर इस राजनेता को उम्मीदबार क्यों बनाया गया टिकेट क्यों दिया गया ये बड़ा आदेश सुप्रिम कोड की तरफ से राजनितिक दलों को दिया गया है अब ये पहली बार हो रहा है कि जो राजनितिक दल अपराधियों को टिकट देंगी और उसका विश्तित व्योरा, electronic media, print media और social media में प्रबिस नहीं करेंगी, उसको सुप्रीम कोड का contempt माना जाएगा अगर अगर पॉलिटिकल पार्टी का कोई कंडिडेट ऐसा जिसके खिलाब कोई अफायार नहीं है कोई दाग नहीं है, कोई उसके खिलाब कोई अपराद नहीं है, तो simple एक लाइन लिख देना है कहाँ उसके खिलाब कोई अपराद नहीं है अगर किसी के खिलाब बहुत सारे मामले है तो उसका बाकाइदा यह 5-8 नंबर, ट्राइल की स्टेज, चार्जेज फ्रेम हुआ की नहीं हुआ, यह पूरा वेवरा, इलेक्शन कमिंशन को बताना पड़ेगा, फेस्बुक ट्टर पे डालना पड़ेगा, और इलेक्ट्रोनिक उम्मीदवार बनाये जारे, उनका पूरी डीटेल, उनका पूरा रिकॉर्ड, सोशल मीडिया पर, ट्वीटर के जरीए, फेस्बुक के जरीए, अख़बारों को दिया जाएगा, इलेक्ट्रोनिक मीडिया को दिया जाएगा, इस तरह का आदेश सुप्रिम कोट की तरफ से उम्मीदवार बनाया गया है, उसके खलाब जो भी केस है, उसको देखते हुए आखर टिकेट क्यों दिया गया है, ये वज़ा भी बाकायदा बतानी होगी, तो ये बड़ा आदेश राजनीती के अपराधी करण पर सुप्रिम कोट की तरफ से सभी राजनीतिक दलो को, ये अभी बताने का आदेश सुप्रिम कोट की तरफ से राजनीतिक दलो को दिया गया है, सुप्रिम कोट में चार्चुनावों का जिक्र भी किया, उन्होंने का है कि पिछले चार्चुनाव में बड़ी संक्या में ऐसे नेताओं को टिकेट दिये गए, जिनके क्रिमिनल अब रहे हैं